जय हिंद दोस्तों, आप सभी का Siddhartha sir यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की बहुत महत्वपूर्ण न्यूज़ है, जितनी भी सरकारी भर्ती से संबंधित है। पहली न्यूज़ पटवारी भर्ती पर हाईकोर्ट का आदेश रोक पर, दूसरी मध्य प्रदेश पुलिस फॉर्म फिर से शुरू, जो कि हमारे सभी साथियों के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ होने वाली है। मध्य प्रदेश प्राथमिक शिक्षक में 50 प्रतिशत की जगह 40 पर सिलेक्शन, तो अब कुछ नए विद्यार्थियों को क्या फ़ायदा होगा। साठ हज़ार कर्मचारियों नियमित होंगे। ये सभी चार न्यूज आज के वीडियो की बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं। आज की ताज़ा खबर है, एकमात्र यूट्यूब चैनल है जहां सही और सटीक जानकारी दी जाती है। तो आप सबसे पहले तो सब्सक्राइब करिए, बेल बटन घंटी दबाइए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। चलिए अब शुरू करते हैं, सभी न्यूज़ों को आपको अंत तक देखना है। चलिए तो पहली न्यूज़ देखिए यहाँ से, पटवारी भर्ती पर लगी रोक, हाई कोर्ट में चुनौती। तो जो पटवारी, आप देखो इसको थोड़ा पढ़ लेते हैं फिर मैं आपको बात करता हूँ। प्रदेश में बहुचर्चित पटवारी भर्ती पर लगी लगी रोक को हाई कोर्ट में चुनौती दी गई। सोमवार को जस्टिस एम एस भट्टी की एकल पीठ के समक्ष मामले की सुनवाई हुई। दायर मामले में कहा गया कि राजनीतिक लाभ के कारण प्रक्रिया को निरस्तित निरस्त किया गया। देखो इसमें जो ये वाली भर्ती की मैं आपको बता दूं मोटी मोटी, ये तो बहुत बड़ी न्यूज़ है। इसकी 21 तारीख को फिर से सुनवाई होना है। जो इसमें जिस लड़के का कुछ लोगों ने अपनी तरफ से याचिका लगाई है, जैसे प्रयागराज दुबे करके हैं, निवासी प्रयागराज दुबे की ओर से ये दायर याचिका है कि उन्होंने अठासी पॉइंट छियासी अंक प्राप्त किए हैं और सरकार ने इसको अपने फ़ायदे के लिए चुनाव को देखते हुए रोक लगा दी है। बाकी के इसका जो रोक लगाने का जो काम था वो कर्मचारी चयन आयोग का था, उसने तो लगाई नहीं, खुद मुख्यमंत्री साहब ने लगा दिया। तो देखो भैया अब कुछ नहीं होने वाला है, रोक लगी तो लगी है, ठीक है। इस भर्ती की जो भी न्यूज़ आएगी मैं आपको जैसे ही देता रहूँगा। कितने लोग चाहते हैं, मैं कमेंट में चाहता हूँ कितने लोग चाहते हैं कि भर्ती निरस्त हो और कितने लोग चाहते हैं कि भर्ती चालू हो, ये मुझे बता दीजिए कमेंट में कितने लोग चाहते हैं। आगे बढ़ते हैं, आरक्षक भर्ती के आवेदन की तारीख बढ़ाने की मांग, ईएसबी में पहुंचे अभ्यर्थी। देखिए पढ़िए पूरी अच्छी से। आरक्षक मतलब पुलिस भर्ती की परीक्षा ऑनलाइन आवेदन करने से प्रदेश के अभ्यर्थी बड़ी संख्या में वंचित रह गए हैं। इसकी मुख्य वजह अंतिम सप्ताह सर्वर का डाउन होना। देखिए अब इसमें देखो मैं आपको बताऊं, वैसे तो डेट तो आ गई है, ये बात है कि कहते हैं कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती है। देखिए बहुत तादाद में हमारे जो छात्र हैं वो इस भर्ती से दूर रह गए हैं, तो वो लगभग आए दिन ईएसबी कार्यालय जा रहे हैं। 99 परसेंटेज डेट बढ़ेगी, टेंशन नहीं, बस आप ऐसे ही जाते रहिए और मैं भी आपकी बात उठाता रहूँगा यूट्यूब के माध्यम से, फेसबुक से। फेसबुक पर जो हमारा पेज है Siddhartha sir, जो यूट्यूब चैनल का नाम है, उसी पर मैं डेली डाल रहा हूँ। आप टेंशन नहीं लीजिए, ज़रूर डेट बढ़ेगी भगवान ने चाह, ठीक है। चलिए ये दो न्यूज़ें हो गई। अब तीसरी न्यूज़ की ओर चलते हैं जो महत्वपूर्ण है। प्राथमिक शिक्षक में अनिवार्यता 50 की जगह 40 प्रतिशत करने की मांग, प्रशिक्षार्थियों ने सीएम के नाम सौंपा ज्ञापन। अब इसे देखो समझते हैं। बालाघाट की प्रदेश में अनुसूचित जनजाति प्रशिक्षार्थियों ने सोमवार को कलेक्ट्रेट कार्यालय पहुंचकर डॉक्टर गिरीश कुमार मिश्रा को मुख्यमंत्री के नाम सौंपा। उन्होंने कहा है कि अनुसूचित जनजाति संविदा वर्ग तीन दो हज़ार उन्नीस बीस की पात्रता परीक्षा जो पात्रता प्रतिशत के स्थान पर 40 प्रतिशत किए जाने की मांग को लेकर। देखिए अगर 40 प्रतिशत होता है तो देखो डेढ़ सौ का आपका पेपर था, 40 निकाल लेते हैं। अगर 40 हो गया तो भैया आपको मात्र लाना है 60 अंक, जिसमें हमारे बहुत सारे छात्रों को होने वाला है फ़ायदा। सरकार देखो चुनावी साल है, कुछ भी हो सकता है, तो आप लोग बस अपनी आवाज़ उठाते रहिए, मैं गारंटी दे रहा हूँ ज़रूर होगा, ठीक है। कई बार वर्ग एक में तो कर दिया है, तो वर्ग ए तीन में और आप लोग ऐसे ही अपनी उठाइए, कुछ भी असंभव नहीं है। बात क्लियर है? तो आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब जरूर करिए। अब देखिए संविदा कर्मियों से संबंध, संविदा कर्मियों को स्थायी करने की तैयारी, बैठक में रणनीति, साठ हजार सफाई कामगारों को मिलेगा फायदा। तो देखिए ये अगर आप देख रहे हैं ये बैठक हुई है, सरकार संविदा कर्मकारी कर्मचारियों को स्थायी करने की तैयारी कर रही है। इसके लिए सफाई कामगारों के नियमित करने के लिए नियमों में संशोधन होगा। नगरीय विकास एवं आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने बताया कि नियमों में संशोधन का प्रस्ताव सामान्य प्रशासन विभाग को भेजा जाएगा। बात क्लियर है? तो देखिए अगर ऐसा होता है तो हमारे साठ हज़ार जो फैमिली हैं उनके लिए स्थायी व्यवस्था हो जाएगी। मैं तो चाहूँगा कि भगवान करे आपको हो जाए, आपकी फैमिली को सुख सुविधाएं मिलें। तो ये आज की थी चार न्यूज़, चारों न्यूज़ हमने आपको डिटेल में बताई है। आपको न्यूज़ अच्छी लगी है तो लाइक करिए, पहले तो सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को शेयर करिए। इसमें मध्य प्रदेश पुलिस और आपकी एम शिक्षक भर्ती और महिला पर्यवेक्षक के मैं डेली वीडियो डालता हूँ। Thank you.